आज हम बनाएंगे मखाने की मिठाई। मावा पनीर से बनी मिठाई आप बहुत खाए होंगे, लेकिन आज हम जो मखाने की मिठाई बनाने वाले हैं, यह मिठाई मावा पनीर से भी ज़्यादा बढ़िया बनता है। और इसको बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये कम चीज़ों में ज़्यादा और बढ़िया मिठाई बनता है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होता है।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
मिठाई बनाने के लिए हमने यहाँ पर 2 cup मखाना लिया है। गैस पर हमने एक कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में पहले हम आधा कप नारियल बुरादा डालकर भूनेंगे। इसमें हम घी तेल नहीं डालेंगे, इसे हम बिना घी तेल के ऐसे ही भून लेते हैं। इसको बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस 1 से 2 मिनट तक बराबर चलाते हुए भून लेते हैं। नारियल बुरादा हमने भून लिया है। अब इसको हम एक बर्तन में निकालेंगे। नारियल बुरादा को हम साइड में रख देते हैं। अब कढ़ाई में हम 1 चम्मच घी डालेंगे। घी गर्म होने के बाद इसमें हम काजू बादाम डालकर भूनेंगे। अब इसमें हम आधा कप काजू डालेंगे और एक चौथाई कप बादाम को डालेंगे। काजू बादाम हम बहुत लाल नहीं करेंगे, इसको बराबर चलाते हुए हल्का से भून लेते हैं। गैस को हमने धीमा किया है जिससे लाल ना हो और अच्छी तरह भुन जाए, क्योंकि इसका हम मिठाई बनाएंगे इसलिए हमें इसे लाल नहीं करना है। काजू बादाम भुन गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे। अब इसे हम साइड में रखेंगे। कढ़ाई में जो घी बचा है इसी में हम मखाने को डालकर भूनेंगे। इतने ही घी में मखाने को हम अच्छी तरह से भून लेते हैं। गैस को हम थोड़ा मीडियम में करेंगे और मखाने को चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक मखाना ऊपर से पूरी तरह क्रिस्पी न हो जाए। मखाना भूनने में 4 से 5 मिनट लगेंगे, लेकिन मखाना अच्छे से भुना रहेगा तो इसे पीसने में आसानी होगी। आप देख सकते हैं मखाने को हमने अच्छे से भून लिया है। ये भूनने के बाद एकदम क्रिस्पी हो गया है। अब मखाने को हम एक प्लेट में निकाल कर ठंडा करेंगे। मखाने को हम साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। अब कढ़ाई में हम 1 लीटर दूध को डालेंगे। ये फुल क्रीम कच्चा दूध है तो पहले दूध को हम उबाल लेते हैं। जब दूध उबलने लगे तो इसे हम 2 मिनट तक और पकाएंगे, यानी कि दूध उबलने के बाद इसे हमें 2 मिनट तक और पकाना है जिससे दूध थोड़ा गाढ़ा हो जाए। जब तक दूध उबल रहा है तब तक के लिए हम मेवा मखाने को पीसेंगे। पहले जार में हम काजू बादाम को डालकर दरदरा पीस लेते हैं। बहुत महीन हम नहीं पीसेंगे, थोड़ा दरदरा ही रखेंगे। काजू बादाम पीस गया है, इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे। आप देख सकते हैं इतना दरदरा मेवा हमने पीसा है। अब जार में हम मखाने को डालकर पीसेंगे। मखाना पूरी तरह से ठंडा हो चुका है तो इसे भी हम अच्छे से पीस लेते हैं। मखाने को पीसने के बाद हम उसी प्लेट में निकालेंगे जिसमें हमने मेवा को निकाला है।
दूध में उबाल आ गया है, इसको हम दो मिनट तक और पकाएँगे, जिससे थोड़ा गाढ़ा हो जाए। दो मिनट और पकाने के बाद आप देख सकते हैं, दूध गाढ़ा होकर थोड़ा कम हो गया है। अब इसमें हम दो तिहाई कप चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब चीनी घुलने तक दूध को हम दो मिनट तक और पकाएँगे, क्योंकि चीनी पानी छोड़ेगा तो दूध पतला हो जाएगा, तो इसलिए इसे हम दो मिनट तक और पकाएँगे। चीनी अच्छी तरह से घुल गया है, दूध को हमने दो मिनट तक और पका लिया है। अब इसी में हम भुना हुआ नारियल बुरादा डालेंगे। इसके बाद आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे, इससे मिठाई का फ्लेवर अच्छा बनता है। और पिसा हुआ मखाना मेवा को डालेंगे। अब इसे हम बराबर चलाते हुए तब तक पकाएँगे जब तक ये दूध को सोख कर मावा न बन जाए। अभी ये गीला लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे इसको हम पकाते जाएँगे तो मेवा दूध को सोख कर मावा बन जाएगा। गैस को हमने मीडियम में किया है, इसे हम मीडियम आंच पर पकाएँगे। अब दूध मेवा पककर सूखा हो गया है, आप देख सकते हैं एकदम मावा बन गया है। अब गैस को हम धीमा करेंगे और इसी में एक छोटी चम्मच घी डालकर मिलाएंगे, जिससे मिठाई कढ़ाई में चिपक रहा है वो छोड़ दे। अब ये मिठाई जमने के लिए तैयार है, इसको हमने अच्छी तरीके से पका लिया है। अब गैस को हम बंद करेंगे। इसी बर्तन में हम बर्फ़ी को जमाएंगे। तो पहले इसमें हम अच्छे से घी लगा देते हैं, जिससे बर्फ़ी जमने के बाद प्लेट को आसानी से छोड़ दे। घी लगाने के बाद अब पूरे बर्फ़ी को हम इसी में सेट करेंगे। तो बर्फ़ी को कढ़ाई से निकाल कर प्लेट में सेट करेंगे। पूरे प्लेट बराबर हम बर्फ़ी को फैलाकर सेट कर देते हैं। आप चाहें तो इस बर्फ़ी को थाली में जमा सकते हैं या फिर इस तरह कोई प्लेट हो उसमें भी जमा सकते हैं। बर्फ़ी को हमने जमा कर सेट कर दिया है। अब इसके ऊपर से कटा हुआ पिस्ता लगाएंगे। आप चाहें तो अपने मनपसंद के अनुसार और भी मेवा लगा सकते हैं। इसके ऊपर से थोड़ा बेलन चला देते हैं, जिससे बर्फ़ी में पिस्ता चिपक जाए। पूरी तरह से बर्फ़ी को हमने सेट कर दिया है। अब इसको हम इसी तरह 20 मिनट के लिए पंखे की हवा में रखेंगे, जिससे बर्फ़ी ठंडा होकर जम जाए। 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं बर्फ़ी जमकर टाइट हो गया है। अब इसको हम काट कर दिखाते हैं। तो पहले इसका किनारा काट कर निकालेंगे। अब बर्फ़ी को हम सीधे सीधे लाइन में काटेंगे। इसके बाद बर्फ़ी को हम छोटे छोटे पीस में काट लेते हैं। आप इसको जैसा चाहें छोटे बड़े पीस में काट सकते हैं।
ये बहुत ही बढ़िया मुलायम बर्फ़ी बनी है। इसे अगर आप घर पर बनाएंगे तो बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे, क्योंकि मिठाई खाना सभी को बहुत अच्छा लगता है। इस तरह की मिठाई बच्चे बड़े सभी चाव से खाएंगे। काटने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बर्फ़ी बना है और बहुत मुलायम भी है। खोए वाली बर्फ़ी तो आप बहुत खाए होंगे, लेकिन आप यह मखाने की बर्फ़ी घर पर ज़रूर बनाएं, क्योंकि यह मिठाई बहुत स्वादिष्ट बना है। अगर आप इस तरह से घर पर बनाएंगे तो सभी को बहुत पसंद आएगा।